हेलो फ्रेंड्स, जैसे हम त, अब तक की फोर यूनिट्स कंप्लीट कर लिए, चलिए अब unit number five compensation and management, इसको हम वन बाय वन करके समझते हैं। Question number one, define compensation. What are the basic components of a pay structure in India? Discuss in detail. State the role of HR manager in administrating compensation program. पहले मीनिंग कंपनसेशन। कंपनसेशन क्या होता है? Is that what employees receive in exchange for their contribution to the organisation. कि जो एम्प्लॉय ने काम किया है उसके एक्सचेंज में उसे ऑर्गेनाइजेशन से क्या मिल रहा है, क्योंकि हर एक पर्सन काम करके एक्सपेक्ट करता है कि उसे रिटर्न में कुछ ना कुछ मिले। डेफिनेशन क्या है? Compensation is paying people for the work. जो उन्होंने काम करा है उसके लिए उनको पे करना, उसे हम कंपनसेशन कहते हैं। एक ही नीचे वाली भी देख लेते हैं, भी अच्छी है। Compensation is the value of work of the employees according to the agreement between employer and employee. देखो आपको भी पता है जब भाई आप कहीं अप्लाई करते हो या कुछ भी काम करते हो तो आपके और एम्प्लॉयर के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें सब कुछ लिखा होता है कि आपको पैसे किस हिसाब से मिलेंगे, आपके ऊपर क्या पेनल्टी है, क्या कुछ है, तो वो क्या होता है आपके वैल्यू ऑफ वर्क। अब सेकंड क्वेश्चन क्या था? What are the basic components of pay structure in India. Basic components क्या होते हैं? पहले तो बेस पे, जो आपको काम करने पे मिलती मिलती है। देखो जब भी दो टाइप की पे, उसमें सैलरी में दो टाइप का होता है, फिक्स्ड और वेरिएबल। फिक्स्ड जो आपको मिलेगा मिलेगा, वेरिएबल जो आपकी परफॉर्मेंस पर डिपेंड करता है। बेसिक पे तो वो हो गया। डीएनएस अलाउंस, ये मोस्टली गवर्नमेंट एम्प्लॉयज को दिया जाता है। इसमें क्या होता है, जैसे हर साल हमारी इन्फ्लेशन बढ़ती है कुछ पॉइंट से, तो उन्हें क्या कह दिया जाता है कि तुम्हारी सैलरी हर साल हजार पंद्रह सौ जितना भी उन्होंने डिटरमाइन कर रखा उतनी अमाउंट से वो बढ़ा देते हैं। ये इन्फ्लेशन के टाइम पे दिया जाता है कि हर साल कुछ ना कुछ महँगाई बढ़ेगी तो उनकी परचेजिंग पावर डिक्रीज ना हो जाए, तो उस चक्कर में उन्हें डीएनएस अलाउंस दिया जाता है। वेरिएबल पे जो हम डिस्कस करके आए अभी कि आपके परफॉर्मेंस पर डिपेंड करता है। ये मोस्टली किस केस में दिया जाता है? जहां पे सेल्स प्रोफाइल हो, क्योंकि सेल्स प्रोफाइल में क्या होता है, कंपनी चाहती है कि एक पर्सन ज्यादा से ज्यादा काम करे, ज्यादा से ज्यादा सेल करे, तो उसके कारण वो वेरिएबल रख देते हैं कि भाई अगर तूने 500 यूनिट्स बेची तेरे को दस हजार रुपये मिलेंगे, अगर तूने हजार यूनिट्स बेची तो तेरे को इक्कीस हजार रुपये मिलेंगे। देखो डबल यूनिट्स बेची लेकिन उन्होंने थोड़ा सा और ज्यादा कर दिया ताकि एक पर्सन मोटिवेट होए। और साथ में क्या था, अगर आपने और ज्यादा बेची आपको ट्रिप वगैरह दे दें। बेनिफिट्स, बेनिफिट्स तो इतने सारे होते ही हैं, जैसे आपको हाउस रेंट अलाउंस दे दिया या आपको कन्वीनियंस दे दिया, कुछ भी दे दिया। HR manager plays an important role in administrating compensation program. HR कैसे करता है? पहले इन्होंने कहा एक सेपरेट कमेटी बना देंगे मैनेजर की जो रिस्पॉन्सिबल होगा रिसर्च करने के लिए, establishing maintaining a company pay system, जो सारा का सारा डिटरमाइन करेगा। एचआर और compensation manager has to research and understand the current and upcoming factors for the employee pay and benefits. ये कह रहे हैं कि जैसे आपने करंट के फैक्टर्स को डिपेंड करा, आने वाले टाइम में क्या पता ज्यादा इन्फ्लेशन आ रही है या कुछ भी अदर फैक्टर्स है, वो उन सब चीजों को कंसिडर करके आपकी पे स्ट्रक्चर को डिटरमाइन करेगा।
Consider manager must find the to ensure that pay rates are fair, कि जो आप उसको वेजेस दे रहे हो, जो भी आप उसको पैसे पे कर रहे हो, वो फेयर है कि नहीं है, कभी आप उसका एक्सप्लोइटेशन तो नहीं कर रहे, तो उस चीज को ध्यान रखेगा। एक सैलरी सर्वे कर लेगा कि जो आपको सैलरी मिल रही है आप उससे सेटिस्फाई हो का नहीं हो, ताकि कभी अगर एम्प्लॉय अनसेटिस्फाई है यानी वो कुछ ना कुछ अदर नीड्स ढूंढ, अदर चीजें ढूंढ रहा होगा अपने नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए। एचआर मैनेजर और compensation manager job to make sure that company pay scale compare with ever changing laws, कि आपके लॉज के साथ कंप्लाई कर रहा है कि नहीं कर रहा, लॉ भी चेंज होते रहते हैं, तो जैसे लॉ चेंज हो रहे हैं वैसे आपके अंदर आपके स्ट्रक्चर में चेंजेस आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, उन सब चीजों को ध्यान रखना। चलिए question number two, what are the objectives that guide the design और साइन कॉम्पोजिशन, साउंड कॉम्पोजिशन और इन एन ऑर्गेनाइजेशन। अब इसमें इसने तीन तरीके से बता रखा है, इंटरनल, एक्सटर्नल, इंडिविजुअल। इंटरनल क्या है? More difficult jobs are paid more. कभी आपने एक चीज देखी है कि एक वर्कर की और एक कंपनी के मैनेजमेंट की, जैसे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हो गया या कुछ भी अदर पर्सन हो गए, सीएफओ हो गया, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, इन दोनों की सैलरी में इतना डिफरेंस क्यों होता है? क्योंकि देखो एक वर्कर को तो खुद का काम, उसको सुबह आना है, अपना काम करके चला जाना है, लेकिन एक सीएफओ को तो एक कंपनी को हैंडल करना है, उसके अंदर कितने सारे, उसके अंदर तो पूरी कंपनी होगी, अगर उसका एक डिसीजन गलत हो गया एक कंपनी बैंकरप्ट भी हो सकती है। तो more difficult job are more paid, कि ज्यादा डिफिकल्ट को हम ज्यादा पे करेंगे। एक्सटर्नल, एक्सटर्नल इक्विटी क्या होती है? जॉब्स आर फेयरली कंपनसेटेड, कि अगर आपने उसको इक्वल पे नहीं किया वो आपकी कंपनी छोड़ के चला जाएगा। एक तो इसमें क्या क्या है, टू रिटेन प्रेजेंट एम्प्लॉइज, कि हम अपने एम्प्लॉइज को अपने पास रखना चाहते हैं क्योंकि हमने उसको ट्रेनिंग दी है, सब कुछ दिया, क्या पता वो काम अच्छा कर रहा हो। क्योंकि अगर कोई नया एम्प्लॉय आएगा हमें एक स्टार्टिंग से स्टार्ट करना पड़ेगा जो हमारे लिए भी डिफिकल्ट है। To control labour cost and administrative cost in line with the ability to organisation to pay, वही लेबर कॉस्ट को कंट्रोल करने में काम आएगा, क्योंकि एक लेबर छोड़ के जाएगी, अगर न्यू लेबर आएगी हमें फिर से काम सिखाना पड़ेगा, टाइम का भी वेस्ट है, मनी वेस्ट है, सब कुछ वेस्ट होएगा। To improve, to improve motivation and moral of the employ, motivation तो है ही है क्योंकि आप उसको फेयर वेजेस पे करोगे वो खुश होकर घर जाएगा और अगले दिन भी खुश होकर काम करेगा। The project a good image of the company and the legal needs. हाँ, कई बार क्या होता है, क्या नहीं कहते, एक कंपनी में अच्छी सैलरी मिलती है, एक कंपनी में लो सैलरी मिलती है, तो अच्छी वाली की तरफ सारे लोग जाने की प्रेफर करते हैं, उसमें ट्राई करते हैं। सेटिस्फाई गवर्नमेंट रूल्स, ये तो मेन होता ही है। Pay should reward loyalty, commitment, experience, risk taking initiative and other desire behaviour. Individual equity क्या है? It ensure that equal pay for equal work. ये कह रहा है कि जैसे लेट्स सपोज एक कंपनी है, उसके डिपार्टमेंट में दो जॉब है, ए और बी, दोनों दोनों सेम है, कि मतलब उसके लिए सेम एक्सपीरियंस चाहिए, हर एक चीज सेम चाहिए, तो आप उसके लिए अलग-अलग सैलरी मत कीजिए कि आपका एक पर्सन है उसको दे दो फोर लाख और सा-, उसके साथ वाले को दे दो थ्री लाख, कि मतलब सब कुछ सेम है, तो आप उसमें अलग-अलग मत कीजिए, क्योंकि अगर बाय चांस कभी उनको पता चला या कुछ भी हुआ तो उनके मन में कॉम्प्लेक्सिटी राइज होगी, जिसके कारण वो छोड़ के जा सकते हैं।
तो उस तरीके से Some of the important objectives that sought to be achieved during effective compensation management are listed below. क्या क्या है यहाँ पे? अट्रैक्ट टैलेंट, कि अगर आप अच्छे कंपनसेशन दे तो आप अच्छे टैलेंट को लेके आ सकते हो। रिटेन टैलेंट, कि अगर आपके पास अच्छे एम्प्लॉइज है आप उसको अच्छी सैलरी दीजिए, अच्छे बेनिफिट्स दीजिए, जिसके कारण वो आपकी कंपनी छोड़ के जाए ना। एंश्योर इक्विटी, वही सेम जॉब के लिए आप सेम वेजेस दीजिए ताकि सबको, सबके मन में एक जैसी भावना रहे। कंट्रोल कॉस्ट, कि अगर एक एम्प्लॉय छोड़ के जाएगा आपको फिर से उसको ट्रेनिंग देनी पड़ेगी, टाइम का वेस्ट, कॉस्ट लग रही है। डिजायर्ड बिहेवियर, इसको हम देख लेते हैं। Pay should be enough to reward loyalty, commitment, experience, risk taking initiative. ये कहते हैं कि देखो जैसे एक कई बंदे होते हैं उन्हें रिस्क लेना अच्छा लगता है। एक कंपनी है, कंपनी के अंदर कुछ ऐसा काम आ गया जिसके अंदर काफी रिस्क इन्वॉल्व है, तो एक एम्प्लॉय भाग के आया कि इस काम को मैं करूँगा, तो जब वो आगे आया तो उसको रिवॉर्ड देना चाहिए। एक तो इस बात का कि वो सारों में से सबसे अलग निकल के आया, सेकंड इस बात का कि सबसे निकल के आया उसने काम पूरा किया तो उसको उसका भी पे कीजिए, ताकि अगले टाइम से हर एक एम्प्लॉय आगे आए, उसे मोटिवेट होंगे। Comply with legal rules, ease of operation. Ease of operation कैसे? A sound compensation management system should be easy to understand and operate, so that promote understanding regarding the pay related matters between employee. Question number third, what is the concept of compensation imply? What factors should be considered while determining the financial compensation of the employees of a company? फिर से देखो, हर एक क्वेश्चन सबसे पहले आपको मीनिंग से शुरू करना है। Compensation refers to wide range of financial and non-financial rewards to the employees to the service rendered to the organization. अब ये कह रहे हैं कंपेंसेशन का मतलब ये नहीं है कि आप उसको पैसे ही दे दो, पैसे की जगह आप उसको, जैसे कई बार क्या होता है कंपनी हॉलीडे स्पॉन्सर कर देती है, अपने अच्छे एम्प्लॉय को कहते हैं कि भाई तू हफ्ते के लिए घूम के आ, तेरा रहना खाना घूमना सब कुछ हम रीइम्बर्स कर देंगे। तो ये क्या हो गया, एक नॉन फाइनेंशियल हो गया। The sound financial compensation should be designed that attract the following objectives. अगर आपका अच्छा कंपेंसेशन होएगा तो आपके क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स अचीव होएँगे। Capable person are attracted toward the organisation. एक देखो, अगर आप अच्छी कंपेंसेशन दे दो, अच्छे बेनिफिट्स दे दो, तो हर एक जन आपकी कंपनी के पास आना चाहेगा, आपके पास चॉइसेस बढ़ जाएगी। अच्छा, employees are motivated for better performance, कि अगर आपने कह दिया कि आपने ये काम इस डेडलाइन से पहले पूरा करना है और आपने अगर ये अचीव कर लिया, हम आपको एक अच्छी, हम आपको फॉरेन का ट्रिप देंगे, तो उससे क्या होगा, एम्प्लॉयज मोटिवेट होंगे, अच्छी परफॉर्मेंस के लिए जल्दी से जल्दी काम करने के सोचेंगे। Employees do not leave the organisation frequently, कि अगर आप उसको अच्छी सैलरी भी दे दो, अच्छे बेनिफिट्स भी दे दो, फिर कौन ही छोड़ के जाएगा, कहीं जाने फैमिलियर हो जाते हैं ऑर्गेनाइजेशन के साथ। Factors to be considered while determining compensation.
पहले आ गया external motivation. Wages and salary in organization should be tuned with the wages and salary comparable jobs. कि जैसे सेम जॉब इस ऑर्गेनाइजेशन में, सेम जॉब अनदर ऑर्गेनाइजेशन में है, कि कहीं ना कंपेयर करता है कि इसमें हमें इतना मिल रहा है, इसमें इतना मिल रहा है, जिसमें अच्छा मिलता है तो लोग सबसे पहले उसमें ट्राई करते हैं। तो external ability to pay, ability to pay में क्या होता है, earning capacity of the enterprise. कई ऑर्गेनाइज, देखो दो ऑर्गेनाइजेशन है, सेम सेम सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। अब क्या होता है, किसी ऑर्गेनाइजेशन का अच्छा नाम होता है तो उनके पास कुछ अच्छे क्लाइंट्स होते हैं जिन पे वो जितनी फीस मांगते हैं वो एग्री एकदम दे देते हैं। और सेम केस में स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन होती है, वो भी सेम काम कर रही है, लेकिन उसका नाम छोटा होने के कारण एम्प्लॉय उनसे नेगोशिएट करते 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 उन्हें कम पैसे कर दे देते हैं। अब एक अच्छी एम्प्लॉय है, उसके, उसके पास अच्छे प्रोजेक्ट है, तो जब प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा उनके पास अच्छी कम, अच्छे पैसे आएँगे तो वो अपने एम्प्लॉयज को इजिली दे सकते हैं। और एक स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन है, उसके पास ऐसे उसके क्लाइंट्स हैं तो वो उन्हें थोड़े बहुत कम पैसे दे रहे हैं, तो उसके कारण वो अपने एम्प्लॉयज को कम दे देते हैं। Ability to pay, job requirement, state regulation, कि रेगुलेशन बना के गवर्नमेंट ने कि आपकी वेजेस इतने से कम नहीं होनी चाहिए, ये वो इतने सारे लॉज हैं तो उनको कंप्लाई करना चाहिए। प्लस अदर फैक्टर्स क्या है, एज एंड पोटेंशियल। पोटेंशियल क्या है कि एक एम्प्लॉय ज्यादा काम कर रहा है तो उसको ज्यादा वेजेस पे कीजिए, उसको ज्यादा बेनिफिट्स दीजिए। Educational and qualification, working experience, promotional possibility, hazard involve in the job. अगर ज्यादा रिस्क टेकिंग जॉब है तो उसको ज्यादा पैसे दीजिए, और जिसकी थोड़ी कंफर्ट जॉब है कि उसको कुछ करना नहीं, बैठे बैठे काम है, तो आप उसको थोड़ा लेस भी पे कर सकते हो। Industry role in the economy. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Compensation refers to both extrinsic and intrinsic rewards. Explain the statement. पहले intrinsic reward. It includes all the activities that have an impact on the intellectual, emotional and physical well-being of the employee and is not specially covered by the extrinsic compensation system. ये कह रहे हैं कि आप एम्प्लॉय को अंदर से मोटिवेट करिए, उसको चीयर अप कीजिए। जैसे, अ, आपने पूरे साल क्लासरूम में अच्छा काम किया, स्कूल में जैसे क्या होता है, आपने पूरा साल अच्छा काम किया, अ, और बाद में आपकी ये फेयरवेल है, तो फेयरवेल में mister farewell, mister Mrs farewell, तो वो बनाते थे, तो आप उसका एग्जांपल लीजिए। तो आखिर में क्या हुआ, उसको मिस्टर फेयरवेल बनाया, उसको पूरा साल खुशी हुई कि मेरे को काम करने का एक अच्छा रिवॉर्ड मिला। तो ऐसे ही कहते हैं कि आप एम्प्लॉयज को मोटिवेट कीजिए। जरूरी है कि हर वक्त एम्प्लॉय पैसा लेके ही खुश होए, कुछ होते हैं कि उन्हें रिकॉग्नाइजेशन चाहिए होती है। अब इसके बेनिफिट्स पढ़ते हैं। It is least costly and one of the most powerful reward. कि अगर एक एम्प्लॉय को आप उसे रिकॉग्नाइज करोगे, उसको मोटिवेट करोगे, अगर आप एक ग्रुप है, किसी एक बंदे ने ज्यादा अच्छा काम किया, आप पूरे ग्रुप के सामने उसको बुलाओगे, उसकी तारीफ करोगे, तो उसे एक अलग से खुशी मिलेगी।
Recognise feeling self worth and pride. तो एक प्राइड भी तो फील होएगा कि हाँ मेरे को अच्छा काम किया। मुझे अगर आपने एक पहले महीने उसको एक अच्छा वो दे दिया कि भाई हाँ तूने अच्छा काम किया है, तो वो अगले महीने भी अच्छा काम करके देगा कि वो सोचेगा मेरे को अपनी पोजीशन बना के रखनी है। Providing a healthy and safe working environment, कि आप उसके अच्छा एनवायरनमेंट दीजिए ताकि सारे एम्प्लॉयज अच्छे तरीके से काम करें। Improving quality of work life, fair to choose of thinking कि अगर एम्प्लॉय को अच्छा लग रहा है कि घर बैठ के काम करना तो उसे घर पे, घर पे ला कर दीजिए वर्क फ्रॉम होम। अगर उसे लगता है कि मैं ऑफिस में ज्यादा काम कर सकता हूँ तो आप ऑफिस से कि मतलब एम्प्लॉय के ऊपर छोड़ दीजिए भाई तुझे करना क्या है। एक्सट्रिंसिक क्या होता है? Tangible rewards given to the employees by manager, it mainly consist of the following. Tangible क्या मतलब क्या है कि आप उसे मॉनेटरी वैल्यू दे रहे हो, basic pay, salary advance, deferred payment, pension plan, मतलब आप उसे एक रिवॉर्ड दे रहे हो मॉनेटरी वैल्यू में कि भाई तू तूने अच्छा काम किया है, ले पांच हजार रुपए का चेक ले, तो उस सेंस में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Explain the factors that affect the wage rate of an industrial employees. वही हम पढ़ के आए हैं, इंटरनल एक्सटर्नल की मतलब सामने वाली ऑर्गेनाइजेशन के साथ कंपेयर करते हैं तो आप सेम रखिए। इंडिविजुअल इक्विटी की अगर सेम जॉब है तो आप उसको सेम पे कीजिए। प्लस क्या है, जॉब नीड्स की जॉब अगर रिस्क टेकिंग है तो आप ज़्यादा पे कीजिए। अगर जॉब आपको लग रहा है कुछ ज़्यादा बड़ा चैलेंजेस नहीं है तो आप उसको थोड़ा मीडियम पे कर दीजिए। एबिलिटी टू पे, वही अगर ऑर्गेनाइजेशन के पास अच्छे प्रोजेक्ट है, अच्छे क्लाइंट्स हैं तो वो ज़्यादा पे कर सकते हैं। और किसी ऑर्गेनाइजेशन के पास मीडियम क्लाइंट्स है जो हमेशा नेगोशिएट करते हैं पे कर, करने के टाइम पे, तो वो कम पे कर पाते हैं। Cost of living, prevailing wage rates की जैसे मार्केट में टेन रुपीज पर यूनिट चल रहा है तो आप उसका मद्देनजर रखते हो उसको वेजेस पे कीजिए। लेबर यूनियन, हर एक लेबर यूनियन चाहती है कि हम अपने लेबर्स को बेस्ट टू बेस्ट प्रोवाइड करवाएं, तो उन पर डिपेंड करता है। प्रोडक्टिविटी पे डिपेंड करता है। स्टेट रेगुलेशन की लो ने क्या कह रखा है। Demand and supply of labour, ये तो मेन फैक्टर होता ही है कि कई बार क्या होता है शॉर्टेज ऑफ लेबर हो जाती है तो उनके रेट्स बढ़ जाते हैं, तो उन चीज़ों पे काफी डिपेंड करता है। देखो फैक्टर्स क्या क्या थे, पहले तो आते हैं तीन जो उनसे मेन होते हैं, इंटरनल, एक्सटर्नल और इंडिविजुअल इक्विटी। फिर आते हैं जॉब की क्या जरूरत है, जॉब नीड, कंपनी पे कर सकते हैं कि नहीं, ability to pay, cost of living, एक वेज रेट चल के आ रहा है, लेबर यूनियन, प्रोडक्टिविटी। देखो अगर लेबर का क्वेश्चन आ रहा है तो सबसे पहले लेबर यूनियन की बात तो आती है, और जॉब नीड्स, ये कंपनी का आ गया, कॉस्ट ऑफ लिविंग और प्रिविलेज वेज रेट और स्टेट यूनियन, ये दोनों इकट्ठे कर सकते हो, demand and supply of labour. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is compensation management, what is base compensation and supplementary compensation. Compensation management is the act of providing monetary value to an employee for the work they do by means a company process or a policy. Some type of compensation includes salary, bonus, benefits. Compensation management क्या है, आप उसे मॉनेटरी टर्म्स में उसको पैसे दे रहे हो कि आपने देखा कि आपने टारगेट रखा था महीने के स्टार्टिंग में भाई तू हंड्रेड यूनिट्स को बनाएगा, लेकिन आखिरी में क्या देखा अपने मंथ एंड पे कि एक एम्प्लॉय ने 115 यूनिट्स बना दी, 15 एक्स्ट्रा बना के दी है। तो ये नहीं कि आपने उसको एक्स्ट्रा बना ले, हाँ भाई तूने बहुत अच्छा काम करा और चल अगले महीने फिर आ जाओ तू। अगर आप ऐसे करोगे तो वो शायद डिमोटिवेट हो जाए और अगली बार भी सोचे मैं एक्स्ट्रा मेहनत करूँ क्यों, क्योंकि मेरे को पैसे सौ के मिलते हैं। तो आप इस करके उसको पंद्रह यूनिट्स के एक्स्ट्रा पे करोगे। Compensation management is the act of distributing some type of monetary value to an employee for the work by means of company policy and procedures. देखो base pay, base pay involves monetary benefits for the employee in term of wages and salary. Wages are paid to work on a hour, daily, weekly और मंथली बेसिस। देखो बेस पे क्या होता है कि आपने इतना तो इतना देना ही है, मीन्स कोई एक्स्ट्रा नहीं, कोई कुछ नहीं। आ, जैसे फिक्स्ड होता है, फिक्स्ड कंपनसेशन, उसमें क्या है कि आपको महीने के दस हजार रुपए देने ही देने हैं, तो उस चीज पे मतलब आपके प्रोडक्टिविटी से लिंक नहीं होता। Supplementary compensation is the compensation paid over and above the pay pay compensation. कि आपने कह दिया कि दस हजार रुपए तो तुम्हें मिलेंगे अगर आपने एक हजार यूनिट्स बनाई कि एक यूनिट दस रुपए की हम लगा के चलते हैं, और अगर आपने एक्स्ट्रा यूनिट्स बना दी तो आपको पहले दस रुपए पर यूनिट मिल जाते, बाद में आपको बारह रुपए पर यूनिट, यानी आपको दो रुपए और ज्यादा बेनिफिट होएगा। तो उस सेंस में next question is clarify the meaning of terms wages and salary. What are the utility of adopting performance linked compensation in a business enterprise? Wages. Wages may be defined as aggregate earning of an employee for a given period of time, such as day or a week or a month. Wages are the basically price paid for the service of a labor is the process of production. Wages कह रहे हैं कि जो उसने पूरे साल या पूरा महीना या पूरा हफ्ता जो उसने मेहनत करके कमाए हैं। अब वेजेस और सैलरी में क्या फर्क होता है? वेजेस टर्म दिया जाता है वर्कर्स के लिए जो एक मैनुअल लेबर का काम हो गया। सैलरी क्या होता है? जो ऑफिस स्टाफ होता है, आप उसको कहते हो associated with office staff whose performance can not be measured directly. कि देखो जैसे एक वर्कर को आप देख सकते हो कि वो कितनी यूनिट्स बना रहा है, कितना काम कर रहा है, लेकिन आप एम्प्लॉय का कोई ना मेजर कर सकते हो कि भाई हाँ भाई तूने क्या काम किया। उसके तो टारगेट्स होते हैं कि आपको ये काम करना, आपको ये करना है, फिक्स कोई ना होता है। कई बार कुछ महीने ज्यादा काम होता है, कुछ महीने कम काम होता है। Performance linked compensation, those who produce more generally expect more pay. Performance linked compensation होता है कि जैसे आपने सेल्समैन को कह दिया कि भाई तेरे को तेरी एक लाख सैलरी फिक्स्ड है, लेकिन हाँ अगर तूने हमारी यूनिट ज्यादा सेल कर दी तो आपको और ज्यादा पे करेंगे, वेरिएबल पे स्ट्रक्चर आ जाता है। तो परफॉर्मेंस होता है क्योंकि देखो एक सेल्समैन में क्या होता है कि एक कंपनी चाहती है कि हमारा ज्यादा से ज्यादा, देखो एक कंपनी के अंदर वेरियस टाइप्स ऑफ डिपार्टमेंट है, लेकिन एट द एंड क्या होता है, कुछ कंपनी गुड्स सेल कर रही है, कुछ अपनी सर्विस सेल कर रही है। मतलब सेलिंग तो एक मेन क्रूशियल पार्ट आ जाता है एट द एंड। तो जितना ज्यादा एक बंदा सेल करेगा उतने ज्यादा कंपनी को अर्निंग्स होएगी, उतने ज्यादा वो पे कर पाएँगे।
Next question, what which method of wage pay payment will you prefer, time rate और piece rate? Justify your answer. Next question क्या है इसका? Differentiate between the time wage and a piece rate. Why do trade union resist piece wage rate system? चलिए अब इसको पढ़ते हैं। Time wage system. In this system the workers is to be paid on the basis of timing spend of the worker irrespective of the amount of work done. ये कह रहा है कि टाइम वेज रेट में आप ये करिए कि आप घंटे का रेट फिक्स कर दीजिए कि एक एम्प्लॉय आ रहा है कंपनी में, वो लेट्स सपोज वो एट ए एम पे आ गया, एट ए एम से नाइन ए एम आप उसका रेट फिक्स कर दीजिए भाई सौ रुपये घंटा। आप उसको ये मत कीजिए कि भाई तूने कितनी यूनिट्स बनाई है, क्या था वो एक घंटे में दस यूनिट बना रहा हो, क्या था वो अगले ही घंटे में पाँच यूनिट्स बना रहा हो, कि हम लेंगे टाइम के अकॉर्डिंग पैसा। एम्प्लॉइज यह कहाँ पे यूज सुटेबल होता है, where quality of work is more important than volume. ये कह रहा है कि कई बार क्या होता है, लेट्स सपोज आपको एक्सपोर्ट करना है, एक्सपोर्ट के टाइम पे क्वांटिटी नहीं क्वालिटी देखी जाती है, क्योंकि दूसरा कंट्री तभी एक्सेप्ट करेगा अगर वो क्वालिटी में अच्छा है और वो हजार्डियस नहीं है हेल्थ के लिए, जहाँ पे क्वालिटी इंपॉर्टेंट है। Exact measurement of work is not calculable, कि जहाँ पे आप ये नहीं देख सकते कि भाई कितनी यूनिट्स बनी है। Highly degree of skills and जहाँ पे आपको स्किल्स का काम है, nature of efficient can be measured by close supervision, कि ऐसा काम जहाँ पे आपको कोई ना कोई एक बंदा सुपरविजन के लिए चाहिए ही चाहिए। मेरिट्स क्या है? Simple to understand, guaranteed minimum wages, कि भाई एक घंटे के सौ रुपये तो मिलेंगे। Beneficial for beginners and learners, क्योंकि देखो एक बंदा स्टार्टिंग में कंपनी में आया, उसे कुछ काम तो आता नहीं, लेकिन आप टाइम वेजेस दे दो उसको है कि भाई मुझे सौ रुपये तो मिलेंगे मिलेंगे, तो ये बिगनर्स के लिए भी अच्छा हो गया। Help to maintain the quality of a product, quality of product भी मेंटेन करेगा। अब इसके demerits, there is no distinction between efficient and inefficient. देखो जैसे वही बिगनर्स वाली बात आ गई, एक बिगिनर है उसका अच्छे तरीके से काम आता नहीं, और एक जो बंदा है वो उसने कई सालों के काम करते हैं वो ज्यादा यूनिट्स बनाता है, तो उन दोनों के बीच में कोई डिस्टिंक्शन नहीं क्रिएट हो रही। It will not offer more capable and efficient workers in the form of incentives. Management is made to spend more on assuring close supervision and avoid wastage of time. कि आप ऊपर पढ़ के नहीं आए थे कि इसमें क्या है कि जैसे लेट्स सपोज टेन वर्कर्स के ऊपर एक मैनेजर छोड़ दिया कि भाई तू देख कैसा काम चल रहा है, तो आपका देखो एक मैनेजर है वो ज्यादा सैलरी लेगा, तो आपको उस मैनेजर को पे करने के लिए एक्स्ट्रा पैसे लग रहे हैं। Workers tend to waste time, कि एक वर्कर को रहेगा कि मैं एक घंटा और कंपनी में लगाऊँ मुझे सौ रुपये और मिलेंगे, कि एक वर्कर के मन में रहेगा कि मुझे यूनिट से ज्यादा टाइम लगाना है कंपनी में। This system is unfair. Piece rate wage system, piece rate क्या होता है कि जितने एम्प्लॉइज ने यूनिट बनाए आप यूनिट्स के अकॉर्डिंग उसके वेजेस दीजिए। ये कहाँ पे है? जहाँ पे क्वालिटी इंपॉर्टेंट नहीं, आपको है कि भाई मेरे को यूनिट्स बना के दो, एक लोकल कंपनी है। वर्कर इज रिपीटिव, देखो एक काम है उसके हमने प्रोसेस, जैसे आप डोमिनोज जाते हो या मैकडी जाते हो, वहाँ पे क्या होता है, उनके स्टेप्स सारे डिफाइंड है कि अगर आपको ये वाला पिज्जा सेलेक्ट करते हो वो पिज्जा इसी स्टेप से बनेगा। ऐसे क्या होता है, जब एक रिपीटिव टास्क हो जाता है नेचर का तो उसके कम पैसे मिलते हैं, क्योंकि उसके लिए तो हमें कुछ अपना दिमाग चलाना ही नहीं, हमें पता ही है ये स्टेप करने हैं, वो करके सारा काम हो जाएगा। Job can be fixed satisfactory, there is sufficient demand of output, the job is standardise, कि एक जॉब को आपने स्टैंडर्ड कर दिया कि ये, ये स्टेप्स है। देखो आप मैकडी में जाते हो, आप क्या कहते हो, आप चाहे पिज्जा आज, चाहे पिज्जा आज खाइए या आप उस डोमिनोज में चाहे आप पिज्जा को आज खाइए चाहे एक महीने बाद खाइए, उसका टेस्ट वैसे ही रहता है। क्यों? क्योंकि उसके same steps, same ingredients, same quantity में होते हैं। मेरिट्स क्या है? हायर प्रोडक्शन देगा एम्प्लॉय बना के, try to adopt better and more efficient methods, क्योंकि एफिशिएंट मेथड्स होंगे तो एम्प्लॉय ज्यादा से ज्यादा आउटपुट दे पाएगा। Ease of preparing quotations, workers are not wasted time. Worker क्या सोचेगा कि एक घंटा बात मानने से अच्छा मैं यूनिट्स बना लूं, पाँच छह कुछ तो बनेगी, मैं कुछ तो पैसे एक्स्ट्रा घर लेके जाऊँगा। Workers are not paid for the wasted time. Get कि एक वर्कर है वो अपनी मशीन का भी ध्यान रखेगा, क्योंकि उसको पता है कि एक बार मशीन खराब होगी आउटपुट हो जाएगा, उसको पैसा नहीं मिलेगा, घर पे खाली आ जाना पड़ेगा। तो सेकंड डीमेरिट्स क्या है? Delay of in performance without any remuneration, कि अगर लेट्स सपोज वही कि एक उसको पता है कि अगर मैं काम बनाने में लेट हुआ या कुछ मेरी गलती हुई, मेरे को घर खाली आ जाना पड़ेगा। Beginners and average workers are not able to earn, कि बिगिनर्स का क्या मतलब है, एक वर्कर ताजा ताजा फ्रेशली कंपनी में आया है तो उसे पता नहीं कैसे बनाना है, तो अगर उसने यूनिट्स नहीं बनाई तो उसके पास कोई कंपनसेशन नहीं होगी। Quality gets more importance as the quantity gets, कि क्वांटिटी को मोर इंपॉर्टेंस मिल रही है लेकिन जबकि क्वालिटी को मिलनी चाहिए। अनसुटेबल कहाँ पे है, जहाँ पे सो जॉब्स कैन नॉट बी स्टैंडर्डाइज, कि कुछ यूनिट्स है उसके हम स्टेप्स पता नहीं सकते, आपको कोई ना कोई हायर मैनेजर चाहिए जो आपको गाइड करे टाइम टू टाइम, तो वहाँ पे सुटेबल नहीं है। Overwork affect the health of worker, कि कई एम्प्लॉइज है वो लेट्स सपोज वो पागल हो गए काम के लिए, उन्होंने दस घंटे की जगह वो दिन में अठारह घंटे लगे काम करने में, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, लेकिन कभी एक टाइम आएगा उनकी तबीयत खराब हो जाएगी लैक ऑफ नींद स्लीप के कारण। Since capability of a worker differs widely, dissatisfaction. देखो एक एम्प्लॉय है तो उसको पता है मैं काम ज्यादा कर सकता हूँ, वो ज्यादा वेजेस लेके जा रहा है, एक कम कर रहा है वो कम लेके जा रहा है, लेकिन उसके मन में देखो वो काम कम कर रहा है, वो ज्यादा कर सकता है, लेकिन वो काम कम करते हैं सोच रहा है कि सामने वाला बंदा, देखो आपने आज से देखो आप, आप या आपको कोई भी फ्रेंड है, कई बार वो चिढ़ नहीं जाता है, वो दूसरा जना मार्क्स ज्यादा लेके आया, फिर वो क्यों ना लेके आया, वो ज्यादा पढ़ रहा था वो लेके आया, तो ऐसे कहते हैं डिससेटिस्फेक्शन आ जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
What is incentive wage plan? What are benefits? While designing effective wage incentive plan, organization should consider certain requirement discussed. Wage incentive refers to performance linked compensation paid to the employees with the motive to improve the productivity. कि आपने एम्प्लॉय को कहा कि भाई तू वन थाउज़ेंड यूनिट्स बना दे महीने में, वेल एंड गुड, तू बना, अगर तूने हम नाइनटी नाइन फिफ्टी तक टॉलरेट कर लेंगे, उससे लेस दी तो हम पेनल्टी लगा देंगे। अगर तूने वन थाउज़ेंड से जितनी भी ऊपर बनाएगा, देखो ten thousand ten rupees per unit की जगह हम ट्वेल्व रुपीज पर यूनिट देंगे, दो रुपीज का प्रीमियम। प्रीमियम किस बात का? कि उसने एक्स्ट्रा आउटपुट दे रहा कंपनी को निकाल के। Wage incentives include all the plans that are provide extra performance in addition to the regular wages for the job. ये दो रुपए क्या एक्स्ट्रा पे कर रहे हो? वेज इंसेंटिव ही तो है कि जो उसने रेगुलर काम करना था उसने उससे ज्यादा बढ़ के काम दिया है। Wage incentive plan may be classified into two broad categories, individual incentive plan, plant wide incentive plan. अब individual incentive plans are earnings that are related directly to the performance of the individual worker. कि आप इसमें देखते हो ए वर्कर ने क्या काम किया, बी ने क्या किया, सी ने क्या किया। Group incentive schemes earning of a group are related to the performance of a group as a whole. आपने एक टीम बना दी कि तुम टीम ये मिलकर काम करो, तो आप एक पूरी टीम को कंसिडरेशन में लेके आप उनकी परफॉर्मेंस को मेजर कर रहे हो। Plant wide plan scheme, performance of a factory as a whole. कि एक कंपनी है, लेट्स सपोज वो टेन अलग अलग टाइप की, जैसे हिंदुस्तान यूनिलीवर है, वो डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोडक्ट्स बनाती है, तो आपने खाली सोप पर, सोप को ले लिया, तो आप देख रहे हो कि सोप के वर्कर्स कैसे काम कर रहे हैं एक प्लांट को। Individual incentives may use the time output under time based plans. A standardized time is determined. Bonus is given to the worker completed to the job less than a standard time. कि आपने कहा कि 1000 यूनिट्स मुझे 10 आवर्स में चाहिए, लेकिन एक एम्प्लॉय ने 1000 यूनिट्स 8 आवर्स में दे दी, तो इस चीज का कि तूने टाइम से पहले और सेम काम करके दिया। Under output based plan, a standard output is given as a bonus. Wage incentive scheme are considered to be beneficial both the employer and the employees. देखो आप समझ रहे हो, जैसे आप सोचते हो कि पहले आप टेन रुपीज पर यूनिट दे रहे थे, अब आप ट्वेल्व पर यूनिट दोगे, जितना वो एक्स्ट्रा बनाएगा, ये दो रुपीज का मुझे घाटा हो रहा है, लेकिन जब वो कल का टाइम, वो आने वाला टाइम भी तो बचा रहा है, वो यूनिट आज ना बन के, अगर वो आज इतना काम ना करे तो कल भी टाइम लगेगा, सेम चीजें कल लगेगी, तो आने वाले टाइम में आप और यूनिट्स बना सकते हो, जिसके कारण आपकी फैक्ट्री, आपकी कंपनी ग्रो ही तो होगी, तो उस चीज में आपका कंपनसेट हो जाता है। आप उसको टू रुपीज को कॉस्ट ना समझ के उसे अपनी फ्यूचर इन्वेस्टमेंट समझिए। फॉलोइंग आर द बेनिफिट्स क्या, opportunity for hard working employee, ये तो है ही कि एक हार्ड वर्किंग वर्कर है वो ज्यादा काम, देखो इंसेंटिव आप किसको दोगे, एक लेजी वर्कर को दोगे नहीं, हार्ड वर्किंग को दोगे।
Making scheme for more efficient and effective, कि इफेक्टिव क्या होता है, टाइम पे दे। एफिशिएंट का मतलब क्या होता है कि वो रिसोर्सेज को कम से कम वेस्ट करे। In terms of self discipline, self discipline का मतलब क्या है, वो टाइम को वेस्ट ना करे, सारा काम अपना टाइम काम को डिवोट करे। Improve work flow, cost of supervision get reduced, कि जैसा उसमें क्या था, आपके एक मैनेजर चाहिए जो आपके काम को देखे। अब इसमें क्या, लेट्स सपोज आप उस मैनेजर को फोर्टी थाउजेंड पर मंथ दे रहे थे, अब इसमें क्या, आप वो फोर्टी थाउजेंड को बचा रहे हो क्योंकि उस वर्कर की जरूरत नहीं है, आप उस फोर्टी थाउजेंड को इनडायरेक्ट वे में वर्कर्स को ही दे रहे हो कि भाई तू अच्छा काम कर, तेरे को एक्स्ट्रा वेजेस मिलेंगे। तो यही सही है ना, जितना आप एक्स्ट्रा वर्कर्स को दोगे वर्कर्स को ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। इंक्रीजिंग लेबर प्रोडक्टिविटी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number thirteen, what do you mean by fringe benefit, what are the main objectives? Question number, इसका ही अनदर क्वेश्चन क्या है, several fringe benefits are offered to the executive to motivate them and retain them with the enterprise. Explain the statement. Fringe benefits refers to the extra benefits provided to an employees in addition to the normal compensation paid in the form of wages or a salary. ये कह रहा है कि जो आपको उसको वर्कर को पे करना है उसको हटके आप क्या दे रहे हो, उसे फ्रिंज बेनिफिट्स कहते हैं। ऑब्जेक्टिव्स क्या है, to create and improve side sound industrial relation, कि एक वर्कर और एक कंपनी के बीच में बॉन्डिंग भी अच्छी हो जाएगी। सेटिस्फाइंग देयर अनसेटिस्फाइड नीड्स, कि कुछ एम्प्लॉय है उनकी सैलरी कम है तो जब उन्हें एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिलेगा तो क-, एक वर्कर है जो वो अपनी नीड्स को सेटिस्फाई नहीं कर पा रहा, यदि वो कोई सामान नहीं ले पा रहा, अगर उसके हाथ में एक्स्ट्रा पैसे आएँगे तो वो ले पाएगा उसे। To protect the health of employees, to promote employees welfare, a sense of belongingness, meet the requirements. Need की है फ्रिंज बेनिफिट्स की। To fulfil employee demand. Employee demand में कैसा कहता है कि अगर आप एक एम्प्लॉय के हाथ में डायरेक्ट कैश दे दो या उसके बैंक में ट्रांसफर कर दो, उसे क्या है एक टैक्स बर्डन आ जाएगा, एक गवर्नमेंट के सीधा टैक्स आ जाएगा। एक स्टैंडर्ड डिडक्शन होती है फिफ्टी थाउजेंड की सैलरी में, वो फिफ्टी थाउजेंड कट के जितना उसका नेट अमाउंट बनेगा उस पर टैक्स लग के उसका कट जाएगा। तो आप जितने ज्यादा उसको कैश या ये बेनिफिट्स दोगे तो वो बेचारा टैक्स के मारे उसकी सैलरी फिर से रिड्यूस हो जाएगी। तो इससे बढ़िया आप उसके इंसेंटिव दे दीजिए, जैसे हाउस रेंट अलाउंस है, कुछ भी है, उसमें डिडक्शंस मिलती रहती है, जिसके कारण उसे इंडायरेक्ट थोड़ा ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। Employer performance, to fulfil trade union demand. Trade union में क्या है, जैसे देखो हर एक जना एक दूसरे से कम्पीट करता है कि भाई मैं तुझसे अच्छा बनूँगा। अब ऐसे क्या है, यूनियन है, आ, एक स्टेट है या आप एक लोकल सिटी ले लीजिए, वहाँ पे दो फैक्ट्री है, दो यूनिट्स बने हुए वर्कर्स की, तो दोनों के क्या रहेगा कि हम दोनों आपस में से हम अपने वर्कर्स को कौन ज्यादा बेनिफिट दिलवा रहा है कंपनी से, तो उनके मन में एक वो रहेगा। As a social security to improve human relations.
नेक्स्ट क्वेश्चन, बस इसमें हम इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। इसोप क्या होता है? इसोप क्या होता है? जैसे एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान, इसमें क्या होता है, आप एम्प्लॉय को कहोगे भाई तू पाँच साल तक कंपनी में काम कर, अगर तू पाँच साल काम करता है हम कंपनी के टेन थाउजेंड शेयर्स, जैसे एक शेयर की वैल्यू लेट्स सपोज मार्केट में आज टू थाउजेंड की चल रही है, आप उसको कहोगे मैं तुझे आठ सौ रुपये में दे दूँगा, उसे बारह सौ रुपये सस्ते में मिलेगा और ऊपर से टेन थाउजेंड इकट्ठे। वो फ्यूचर में चाहे पाँच साल काम करने के बाद सेल करे या अपने पास रखे, क्या तो वो दो हजार का शेयर पाँच हजार हो जाए, दस हजार हो जाए, शेयर्स का कुछ पता नहीं कोई ना चलता, मार्केट की रेपुटेशन पर डिपेंड करता है वो कंपनी की। तो उस टर्म में इस सब का। Next question, define a system of payroll accounting through computer. अभी कह रहे हैं पेरोल अकाउंटिंग हम जो कंप्यूटर से करेंगे उससे क्या बेनिफिट मिलेगा। देखो आप ना जब भी क-, किसी सिंपल टर्म को कंप्यूटर या इंटरनेट से रिलेट कर दे तो आप एक सिंपल बेनिफिट आपको क्या मिलेगा मीनिंग में। मीनिंग में क्या होता है, आप सीधा जो उससे पहले लिखा हुआ है पेरोल अकाउंटिंग, आप पहले उसको डिफाइन कर दीजिए कि पहले काम किससे होता था, सारा कुछ लिख के आप लिख देना is done through computer, is done through internet, is done online. देखो payroll account, computerized payroll accounting that allows to process all the normal payroll task via computerized system, की जो आप नॉर्मल करते थे, हैंड रिटन करते थे, आज उसे हम कंप्यूटर से कर रहे हैं। When the work is done through a computerized system is called computerized payroll accounting. Functions क्या है? देखो आप कंप्यूटर में करोगे रिकॉर्ड, रिकॉर्ड कहते हैं, देखो जैसे लेट्स सपोज आपको पाँच साल पहले का डाटा चाहिए, पहले हैंड से काम होता था, सारी फाइल्स है, आप कंपनी के स्टोर में जाओगे वो पाँच साल की पहले फाइल देखोगे, उस फाइल के अंदर पेज, क्या पता वो पेज बारिश में गल गया हो या किसी चूहे ने कुतल दिया हो या कुछ भी रीजन हो सकते हैं। तो अब कंप्यूटर है, कंप्यूटर में एक विद इन फ्यू सेकंड्स आपको किसी भी एम्प्लॉय का कैसा भी डाटा मिल सकता है। रिकॉर्ड हैगा प्रॉपर स्ट्रक्चर में, required structure, journal entry ledger proper formats में होंगे, जो जो आपका सर्टिफिकेट चाहिए वो खुद से बनते रहेंगे, आपके सारे डॉक्यूमेंट्स को प्रोसेस करने में हेल्प होएगा। अगर आपको कोई काम देखना सही से हुआ है कि नहीं हुआ, रिव्यू भी मिनट में हो जाएगा, रिकंसिलेशन भी आप कर सकते हो, क्योंकि देखो हर एक अकाउंट्स बनने के बाद रिकंसिलेशन जरूरी होती है कि अकाउंट्स जो बने सही है क्या नहीं है। Preparation of the obligatory data provisions, annual income tax statement, preparation of the employees, तो आप इसको अपनी तरफ से लिख सकते हो। एडवांटेजेस क्या है कि required to you to enter number correctly once, कि कई बार क्या होता है आप गलत डाटा डाल देते हो, आपका सॉफ्टवेयर एरर दिखा देता है, तो आपको सही डालना पड़ेगा। Less human error, greater accountancy in accuracy in the books, कि आपके क्या होता है जब आपके एक अकाउंट में, जैसे आप प्लस वन में अकाउंट्स बनाते थे, उसमें क्या होता था कि अगर आपने कई बार एक अकाउंट में गलत अमाउंट डाल दी, क्या था दूसरे अकाउंट में सही भी, और आपको पता है कि ये अमाउंट आनी थी, आपने दूसरे खाते में डाल दी, आगे वाले खाते सही चले गए। तो लेकिन कंप्यूटर में क्या होगा, स्टार्टिंग टू एंड सब कुछ इंटरलिंक होएगा, जो आपने एक बार अमाउंट डाल दी वही आखिरी तक जाएगी, तो आपको पता चल जाएगा किसी न किसी स्टेप पे जाके कि यहाँ पे ये गलती हो रही है। तो उस सेंस में आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is job evaluation? Explain the advantage and disadvantage of job evaluation. What are the principles needed to be followed to design effective job evaluation system? Or define job evaluation, discuss the analytical method of job evaluation, or define job evaluation, discuss advantage and limitation. ये क्वेश्चन कई बार रिपीट होता है तो इसके चांस एग्जाम में आने के काफी बढ़ जाते हैं। Job evaluation, specify the relative value of each job in the organization. Job analysis provide value information for making job comparisons. Job evaluation जैसे आईटी कंपनी है, आईटी कंपनी में आईटी एम्प्लॉइज के लिए ज्यादा होएगा, उन्हें आउटपुट से क्या मतलब है, उन्हें तो एक एम्प्लॉय से मतलब है कि हमारा एम्प्लॉय कैसा काम कर रहा है। ऐसे ही एक जॉब की वर्थ देखना है कंपनी में क्या करते हैं। आप आईटी कंपनी में आप ये देख लो कि एक बंदा कितनी यूनिट्स बना रहा है, इन दोनों का कोई लिंकेज तो नहीं है, एक लिंकेज फॉर्म करना। Job evaluation is the process of systematic analyzing and assessing the various job to ascertain their relative worth. वही एक कंपनी के लिए उस जॉब के लिए क्या वैल्यू है, क्योंकि देखो हर एक कंपनी के लिए हर एक चीज वैल्यू होना जरूरी नहीं होता। कुछ कंपनी किसी चीज में एक स्पेसिफिक होती है, एक डोमेन होता है कंपनी का जिस चीज के लिए वो फेमस होती है। To design an effective job evaluation this certain principle must be followed. एक जॉब इवैल्यूएशन के लिए इफेक्टिव होने के लिए आपको क्या क्या करना पड़ेगा? Rate the job not the employee. ये तो बहुत है कि किसी जॉब का बहुत क्रूशियल रोल है पूरे ऑर्गेनाइजेशन पे। जैसे आईटी कंपनी है, आईटी कंपनी का मेन डाटा किसमें? कंप्यूटर में। तो उसको सिक्योर करना भी तो एक क्या हो गया, एक बहुत हाई जॉब होगी। तो आप रेट जॉब को कीजिए, एम्प्लॉय को मत कीजिए। फर्स्ट डू जॉब एनालिसिस कि एक जॉब के अंदर आता क्या क्या है, ग्रुप दी जॉब। कि जैसे आपने फाइनेंस का डिपार्टमेंट बना दिया तो सारे फाइनेंस के रिलेटेड वर्क सारे फाइनेंस डिपार्टमेंट डाल दो। ऐसे जो भी रिलेटेड टास्क है उसे आप ग्रुप करके एक सिमिलर नेचर में डाल दीजिए। Pool the knowledge. Methods, methods हम दो बताए हैं, नॉन एनालिटिकल, एनालिटिकल। एनालिटिकल के अंदर से दो, दो पॉइंट बताए हैं, पॉइंट रैंकिंग मेथड और factor compensation. Point ranking method को हम यहाँ से देख लेते हैं। The worth of each job is ascertained on the basis of its factors, not by considering the job as a whole. कि कह रहा है कि आप जॉब, हाँ देखो एक बंदा है वो पूरे साल जॉब कर रहा है, तो उस जॉब के अंदर आप अलग-अलग फैक्टर्स देखिए कि एक एम्प्लॉय ने कैसे काम किया है। अगर आपने एक एम्प्लॉय से थ्री टाइप्स ऑफ वर्क करवा रहे हो कि आप उसे अलग-अलग काम करवा रहे हो, तो एक कोई ना कोई काम ऐसा होगा वो बहुत ज्यादा कंपनी के लिए जरूरी होगा, जो उसको टाइम पे चाहिए होगा, एक पूरे अच्छे मैनर में चाहिए होगा, और कुछ एक काम हाथ चल जाएगा। तो अगर, तो आप उसके फैक्टर्स को देख के उसको पे कीजिए। फैक्टर कंपनसेशन, इसमें क्या था, फाइव टाइप ऑफ फैक्टर्स होते हैं, mental, skill, physical, responsibility, job condition. जो उनसे ये पाँच फैक्टर हर, हर एक में चाहिए होते हैं तो एम्प्लॉय अच्छे से करे। एडवांटेजेस क्या है जॉब इवैल्यूएशन के लिए? एक रैशनल और कंस्टेंट वेजेस पे करोगे, इक्वालिटीज आएगी, स्टैंडर्डाइज प्रोसेस को कर पाओगे, provides a rate for the job not the person, keep down the cost of recruitment की एंड रिटेनिंग एम्प्लॉयज की एक जॉब इवेल्युएट कर दिया, आप उसको अच्छे COMPENSATION पे कर रहे हो, जिसके कारण आपका एम्प्लॉय आपके पास ही रहेगा, कंपनी छोड़ के नहीं जाएगा। Consistencies, harmonious relation between labour and management, standardize the process, various other factors को आप हर एक फैक्टर्स को डिटरमाइन करोगे। It provide a rate of the job not the man keeping. देखो दो तीन पॉइंट्स आप खुद बना सकते हो, जैसे आपने ऊपर पाँच प्रिंसिपल पढ़, चार पढ़े, rate the job not the employee, first do job analysis, group the job, pool the knowledge. आप फैक्टर्स आ जाए कुछ भी आ जाए, आप इन्हें घुमा फिरा के लिख दीजिए, दो तीन पॉइंट्स खुद की तरफ से लिख दीजिए। डिसएडवांटेज क्या है कि नो स्टैंडर्डाइज लिस्ट नहीं है कि हर एक मैनेजर आ रहा है वो अपने हिसाब से डिटरमाइन कर रहा है, तो क्या तक हर एक का ओपिनियन डिफर करता है। Not be able to retain the employees who can make, ये कहना है कि अगर आपने एक जॉब की वर्थ फाइव लाख लिखा दी, लेकिन एक कम-, दूसरी कंपनी उसी जॉब के लिए सिक्स लाख दे दी है, तो क्या पता एम्प्लॉय स्विच करके चला जाए। There are large number of other factors कि आप अपने अकॉर्डिंग देख रहे हो, लेकिन क्या पता एम्प्लॉय के पर्सपेक्टिव से दूसरे भी फैक्टर्स है, तो आप हर एक फैक्टर को कंसिडर करो, ऐसा जरूरी नहीं होगा। It is not suitable for skill oriented and can not be measured in quantity. ये कहना है कि स्किल्स को हम कभी भी क्वांटिटी में मेजर नहीं कर सकते। कुछ के पास अच्छी स्किल्स होती है, कईयों के पास सर्टिफिकेट्स नहीं होते, लेकिन उनके पास और भी क्या अच्छी स्किल्स मिल जाए। Frequent and substantial changes in wage structure. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Why safety of industrial worker is important. इस टाइप का क्वेश्चन पेपर में भी आने का कई बार चांसेस रहता है कि एक अलग से फाइव में नोट दे दे। देखो एक वर्कर है, जब मेन बात करते हैं एक कंपनी के लिए उसके एम्प्लॉय सबसे बड़ी एसेट होता है। आप कहोगे कि ऐसा कैसे होता है, एसेट्स में दूसरे मशीनरी आता है तो उस पर करोड़ों रुपए लगता है, लेकिन देखो एट द एंड एक कंपनी चाहे कितनी मशीनरी ले या कुछ भी कर ले, काम किसको करना है, एक पर्सनल को करना है, एक एम्प्लॉय को करना है। अगर एक कंपनी के पास अच्छे एम्प्लॉयज नहीं रहेंगे वो कंपनी को क्या कहेंगे, डुबाएँगे ही, उसको सारे को बेच खाएँगे। Safety of industrial worker is important as it safeguard human life, especially in a high risk industries like aircraft, chemical, oil, gas, mining, etcetera. Safety of industrial worker reduce the worker as their life. क्या आप एक एम्प्लॉयर का वो बनता है, धर्म का लो, कर्तव्य का लो, रिस्पॉन्सिबिलिटी कि अपने एम्प्लॉयज को सेफ्टी प्रोवाइड करे, उन्हें अच्छा वर्किंग कंडीशन दे, जिसके कारण एम्प्लॉय खुश रहेगा, अच्छा काम करेगा, साथ में वो अपने और भी आसपास के सराउंडिंग्स के वर्कर्स को एनकरेज करेगा, मोटिवेट करेगा। तो इस तरीके से distinction between employee health and safety, explain the four provisions of the Factory Act for the provision.
अब employee safety, safety means the freedom from the occurrence of the job risk of injury और लॉस। ये कहना है सेफ्टी का मतलब क्या कि वर्कर्स को जैसे कुछ काम ऐसा होता है वो काफी रिस्क होते हैं कि उनमें बहुत रिस्क होता है कि हल्का सा काम गलत हुआ तो वहाँ पे ब्लास्ट हो जाएगा या कुछ भी हो जाएगा। जैसे रिफाइनरी होते हैं, रिफाइनरी में अगर आपने एक कुल्हाड़ी भी गलत जगह मार दी तो क्या पता कितना बड़ा ब्लास्ट हो जाए, कितने एम्प्लॉयज मर जाए। तो ऐसी जगह पे एम्प्लॉय की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है अपने एम्प्लॉय को सेफ्टी प्रोवाइड करना। वो कैसे कर सकते हैं, फायर एक्सटिंग्विशर लगा दिया, या उसने पहले अच्छे तरीके से एनालिसिस कर ली, एक्सपर्ट्स को बुला के पहले देख लिया कि यहाँ पे क्या क्या रिस्क हो सकता है, उसको हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। Employee health, the wellbeing of the employee in industry established affected by the accidents by ill health. अब ये इल हेल्थ कैसे कहते हैं, फिजिकल और मेंटल, कि आप अपने एम्प्लॉय की हेल्थ का भी ध्यान रखिए, क्योंकि जब तक एम्प्लॉय हेल्थ ही नहीं रहेगा वो अच्छी प्रोडक्टिविटी कभी कर ही नहीं सकता। तो उसे में ये कैसे कहते हैं, हेल्थ में कैसे आप क्लीननेस कर दीजिए, डिस्पोजल ऑफ वेस्ट, इन्फ्लुएंस क्या होता है, एक लिक्विड वेस्ट होते हैं, उस चीज में एयर, ह्यूमिडिफिकेशन, लाइटनिंग, लेटरिन हम आगे जाके पढ़ेंगे। Provisions made in the Factory Act 1948, health of workers. Cleanness कि आप हर हफ्ते साफ सफाई, हफ्ते में तो जरूर होनी चाहिए, आप चाहे डेली करवाए वो आपकी मर्जी, अच्छा है। Disposal of waste and effluents, कि जो भी फैक्ट्री का वेस्ट है, लिक्विड हो चाहे कुछ भी हो, आप उसके लिए प्रॉपर ड्रेनेज बनाइए, क्योंकि अगर वेस्ट फैक्ट्री के अंदर रखोगे वो एट द एंड सारे बैक्टीरिया होंगे, वर्कर्स को फेस करना पड़ेगा, उनकी हेल्थ खराब होगी। प्रॉपर लाइटिंग रखिए। स्टाइपेंड्स क्या होता है, ये एक टाइप का आप ऐसा, जैसे कई बार आपने प्लेट नहीं होती है, कुछ भी ऐसी चीज होती है कि जिसके अंदर एम्प्लॉय, जैसे वर्कर है, वर्कर तंबाकू तो खाते ही हैं, जिसके कारण वो उसको जागना पड़ता है, या कुछ भी फैक्टर्स ले लीजिए जिसके कारण वो काम कर पाते हैं और लंबे टाइम तक, तो आप उसको जगह जगह रख दीजिए। और जो भी और वर्कर्स को कहिए कि अगर आप इसके अलावा कहीं स्पीड करते हैं तो आपको ऊपर फाइन लगेगा। ड्रिंकिंग, उन्हें अच्छा वाटर दीजिए, temperature and ventilation, freedom from noise. जैसे आप थिएटर में जाते हो, थिएटर में क्या होता है, जब भी आप अंदर एंटर करते हो थिएटर में, साइड में आपने देखा होगा वॉल के ऊपर कुछ लगा होता है जिसके कारण वॉइस बाहर की अंदर नहीं आती, अंदर की बाहर नहीं जा सकती, एक प्रॉपर साउंड सिस्टम होता है। ऐसे ही आप अगर फैक्ट्री के अंदर ज्यादा नॉइस है तो वहाँ पे आप कुछ इस तरीके के इक्विपमेंट यूज करिए ताकि वर्कर्स को डिस्टर्बेंस ना हो। Dust control, work space and sitting arrangement अच्छे तरीके से कीजिए। Next question, what do you mean by employee welfare? Employee welfare encompasses the work for improving the health, safety and general well-being and industrial efficiency of the worker beyond the minimum standard laid down by the labor legislation. ये कह रहा है, जो भी गवर्नमेंट ने या लॉ ने जो भी कह रखा है कि आपको ये काम इस तरीके से करना है, तो आप उस काम को उस तरीके से हायर लेवल पे जाके कीजिए कि आप उसको अच्छे स्टैंडर्ड दीजिए, जिससे एम्प्लॉय को रहे कि कंपनी मुझे बहुत कुछ दे रही है, मुझे भी कंपनी को रिटर्न में देना चाहिए, मेरा बनता है।
फीचर्स क्या है? Improve the standard of living of workers. एक वर्कर भी अच्छा फील होगा कि कंपनी हमें भी अच्छा ट्रीट कर रही है तो हम भी अच्छा काम करके दें। Development of the overall personality of workers, beyond the rule book जाइए कि जो गवर्नमेंट ने कह रखा आप उसको भी अच्छा प्रोवाइड कीजिए जिससे एम्प्लॉय को अच्छा फील होए। Welfare work may not may be undertaken by the government और the trade unions. चलिए next question, what is the significance of employee welfare, what are the types of welfare service provided to the employees. हम पढ़ के आए हैं एम्प्लॉय वेलफेयर क्या होता है। जब आप किसी गवर्नमेंट या किसी ने भी स्टैंडर्ड्स दे रखे हैं आप उसको एनकम्पेस करते हो, आप उसके अबव जाने की ट्राई करते हो कि हम उसको और भी अच्छा प्रोवाइड करेंगे। इंपॉर्टेंस क्या है? तो वो प्रोवाइड बेटर हेल्थ और mental facility, take active interest in their job की जब आप उसको अच्छी तरीके से अच्छी फैसिलिटीज दोगे वो अपनी जॉब में और ज्यादा इंटरेस्ट ध्यान देगा। Secure the benefits of high degree of efficiency, attract talented workers. Type of welfare service क्या हो सकता है? हाउसिंग की जैसे कहीं फैक्ट्री होती है वो आउटसाइड ऑफ सिटी होती है या कुछ ऐसे रीजन में होती है, तो आप उन्हें फैक्ट्री के आसपास के एरिया में उसको मकान दे दीजिए जिसको आने जाने का टाइम बचे। एजुकेशन की एक बड़ी बड़ी इंडस्ट्री पे रूल्स एप्लीकेबल होते हैं कि आप अपने वर्कर्स को एक अच्छे स्कूल दीजिए जिसमें वो भी उनका हक बनता है कि वो अपने बच्चों को अच्छी एजुकेशन दिलवा सके। एक चाहे आप उनसे पैसे मत लीजिए, एक टाइप का बेनिफिट हो जाएगा उनके लिए। ट्रांसपोर्टेशन कि आप अपने एम्प्लॉयज को ट्रांसपोर्ट प्रोवाइड कीजिए जिससे वो बिना थके कंपनी में आ सकेंगे। अगर वो देखो आने जाने में वो थक जाएँगे फिर वो कंपनी को क्या ही आउटपुट देंगे। रिक्रिएशनल क्या आप उन्हें थोड़ी फैसिलिटी दीजिए, जैसे फॉरेन में कई बार दिखाते नहीं कि उसमें जिम है या कुछ है कि लोग थक गए अपना काम जिम में चले गए, या कुछ रेस्टिंग चेयर्स होती है मसाज वगैरह की कि आपने पंद्रह बीस मिनट मसाज की चेयर पे बैठ जाइए जिससे आपको फील अच्छा होगा एक्सरसाइज। कंज्यूमर कोऑपरेटिव स्टोर्स, इसमें क्या है कि आप अपने वर्कर्स के लिए एक स्टोर ओपन कर दीजिए जिसमें बिलो एमआरपी उन्हें प्राइस पे अच्छे प्रोडक्ट मिले, जिससे एम्प्लॉय को रहे कि हाँ मेरे पैसे यहाँ भी बच सकते हैं। एक तो ये है कि आप उनको डायरेक्ट पैसे दे दीजिए या आप उनको फील करवाइए कि हाँ तेरे पैसे बेशक कम है लेकिन हाँ दूसरों से ज्यादा फिर भी तेरे पे बच रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम तेरे को बेनिफिट्स दे रहे हैं। स्टैट्यूटरी फैसिलिटीज क्या है? Factory act 1948, plantation labour act, ये गवर्नमेंट ने काफी लेबर एक्ट बना रखे हैं, mine act 1952, motor transport workers act 1961, contract labour 1970। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एजेंसीज कौन कौन सी है वेलफेयर वर्कर की? सेंट्रल गवर्नमेंट, गवर्नमेंट भी वर्क करती है, सेंटर के साथ स्टेट गवर्नमेंट भी आ जाती है। एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर का मेन रोल होता ही है, वो भी अपने चाहता है कि मैं अपने एम्प्लॉयज को अच्छे वर्किंग एनवायरनमेंट दूँ जिसके कारण वो मुझे अच्छा आउटपुट दे। ट्रेड यूनियन, हर एक यूनियन एक दूसरे से कम्पीट करती है तो हर एक अपने आप को बेटर बनाने के लिए ज़्यादा चाहती है। अदर एजेंसीज की कई सोशल ऑर्गेनाइजेशन होते हैं वो भी काम करते हैं कि हम वर्कर्स को अच्छे तरीके से ट्रीट कराएँ।
फिर आता है question thirty, differentiate between social insurance, social assistance. Social insurance refers to the maintaining a fund from the contribution made by the employer and employee. Uh, इसमें क्या होता है कि जैसे आपने सुनो कि हर साल एक एम्प्लॉय, एम्प्लॉय है, एम्प्लॉय की सैलरी में उसको कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन एक फंड में जाता है जो गवर्नमेंट के पास सेव होता है फ्यूचर के लिए उसकी, और कुछ एक सर्टेन परसेंटेज एम्प्लॉयर भी देता है अपना। तो उस चीज को social assistance are the benefits provided by the government without any contribution from the workers. कि असिस्टेंस का मतलब क्या होता है, आप कुछ फ्री में देना, कि कुछ काम चाहे उसने बंदे ने पास्ट में कुछ काम किया या नहीं किया, उस वो मैटर नहीं करता, लेकिन गवर्नमेंट उसे बेनिफिट्स दे दिया। ओल्ड एज पेंशन हो गया या मेडिकल दे दिया अपने ओल्ड एज पीपल को, जैसे कई बार क्या होता है, अ, ओल्ड एज पीपल को अगर आप गवर्नमेंट के बसेस में जाते हो तो उनका फ्री फेयर होता है, तो इस चीज की सोशल असिस्टेंस होता है। Next question, what is grievance? Elaborate. Grievance क्या होता है? शिकायत, किसी चीज से हमें कंप्लेंट है। It is the imaginary feeling of dissatisfaction of the employee experience from his job and its nature about management, policy and procedure. Grievance arises when employees' expectations are not fulfilled from the organization. एक एम्प्लॉय ने सोचा था कि इस एम्प्लॉ-, इस ऑर्गेनाइजेशन में आके मैं आठ घंटे काम करूँगा, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन असलियत में चौदह घंटे काम ले दिया है। तो उसे शिकायत है, वो अपनी जॉब से खुश नहीं है, वो अपनी फैमिली को टाइम नहीं दे पा रहा, उसकी फैमिली से शिकायत कर रही है कि तू पैसे भी नहीं कम-, अच्छे अच्छे कमा रहा, और जबकि कंपनी तेरा पूरा टाइम भी ले दिया है। रिजल्ट क्या, रिजल्ट क्या होगा इससे शिकायत से? इम्प्रॉपर वर्किंग कंडीशन, वो अच्छे तरीके से काम नहीं करेगा। इरेशनल मैनेजमेंट पॉलिसीज की आपकी पॉलिसी बढ़िया नहीं है। Grievance must be manage effectively, कि जो आपके पास शिकायत है उसको जल्दी एक्शन लीजिए, एक्नॉलेजिंग कीजिए, गैदर, गैदरिंग फैक्ट्स। ये देखो शिकायत के ऊपर, अ, किसी वर्कर ने कह दिया कि मेरा मैनेजर अच्छा काम, अ, अच्छा काम नहीं कर रहा या मुझसे ज्यादा काम ले रहा है, तो ये नहीं आप सीधा मैनेजर को जाके डांट दोगे, आप पहले अच्छे में फैक्ट लोगे कि जो एम्प्लॉय ऑब्लिगेशन लगा रहा है वो सही है कि नहीं है। Examining the causes of grievance, कि ये किस वजह से हो रहा है, डिसीजन करोगे, फिर आप उसको एग्जीक्यूशन एंड रिव्यू करोगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In the grievance handling procedure, कि जो आपके पास शिकायत आई है आपके पास क्या क्या प्रोसीजर है। आइडेंटिफाइंग द ग्रीवेंस, क्या पहले देखोगे कि प्रॉब्लम आ कहाँ रही है। Defining correctly and collect data, कि जो जो प्रॉब्लम आ रही है वो सही में है कि नहीं है, उससे रिलेटेड आप डाटा कलेक्ट करोगे, सबूत लेके आओगे। एनालाइज एंड सोल्व, कि आप ये देखोगे कि उसके क्या क्या अल्टरनेटिव्स हो सकते हैं। प्रॉम्प्ट रिडक्शन, कि ये नहीं है कि आपने एनालाइज करके अपने पास रख लिया, आप उसका प्रॉपर डिसीजन लीजिए। इंप्लीमेंट फॉलोअप। अब यहाँ पे क्या है, एक मॉडल भी है, a model of grievance health कौन सा ग्रीवेंस हैंडलिंग प्रोसीजर का एक मॉडल है। By National Commissioner of Law involve six successive time bound steps. पहले एक वर्कर है, वर्कर कंप्लेंट करेगा फोरमैन को, ये और यदि फोरमैन से सेटिस्फाई नहीं होता तो सुपरवाइजर को, यदि फिर भी सेटिस्फाई नहीं होता तो हेड ऑफ डिपार्टमेंट को, यदि वो फिर भी सेटिस्फाई नहीं होता कमेटी पे कंप्लेंट कर दे, फिर मैनेजर, फिर अपील विद इन अ वीक। इसके लिए इसने टाइम भी बता रखी है कि कितने कितने टाइम में। As we depicted above, aggregate work aggrieved worker की जैसा जो चोट पहुँची है will approach the foreman and tell his grievance orally कि वो बताएगा कि सर मुझे ये प्रॉब्लम आ रही है। यदि वर्कर सेटिस्फाई नहीं है then he can approach the supervisor, supervisor has to provide answer, supervisor को उसे दो दिन के आंसर, फोर्टी एट आवर्स के आंसर, आंसर देना पड़ेगा। यदि वो फिर भी सेटिस्फाई नहीं होता the workers head of department के पास अप्रोच कर सकता है, जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट को नेक्स्ट थ्री डेज में उसको सोल्यूशन देना पड़ेगा। देन फर्दर ग्रीवेंस कमेटी बनाई जाएगी जो सात दिन के अंदर रिपोर्ट बना के देगी to the manager who will give the decision in next three days. If the worker is unsatisfied then he can appeal, वो गवर्नमेंट के पास जा सकता है। ये टाइम क्यों उन्होंने डिसाइड किया है? क्योंकि देखो अगर जब तक उन्हें डिफाइंड टाइम नहीं दोगे वो उसकी प्रॉब्लम को टालता रहेगा, वो वर्कर को सीरियसली नहीं लेगा। उस चीज, उस चक्कर को बचाने के लिए इन्होंने टाइम को डिटरमाइन कर दिया। थैंक यू फ्रेंड्स, आप एक बार प्लीज स्टेप्स को अच्छे तरीके से देख लीजिए, एक बार पॉइंट को। आई होप आपका पेपर अच्छा जाए।